प्रिवान एक बार फिर से अब सभी का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में तो काफी दिनों बात आज विलोग बनाने का टाइम मिला है यार टाइम नहीं मिल रहा था बिल्कुल वीडियो बनाने का काफी तेज चक्कर लग रहे थे गाड़ी के और सोना जरूरी होता है रा आज पूरा दिन क्यूंकि अब लखनाव आने वाला है सुल्तानपुर से थोड़ी सी पीछे है थोड़ा बाद लखनाव आ जाएगा लखनाव के बाद लखनाव से निकलेंगे दस बजे तो दस बजे तक रात को दस बजे तक टाइम ही टाइम है अपने पास तो वीडियो बना लेते हैं आज तो अभी पहुंच चुके हैं सुल्तानपुर सुबा सुबा का टाइम है लगवक्स छे बजे हैं अभी और काफी खुबसूरत मौसम है थोड़ा थोड़ी धुन्द है लेकिन नॉर्माली मौसम है ज्यादा धुन्द नहीं है आज साफ सुत्रा मौसम है क्योंकि सुरज दीखने लगा है थोड़ा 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 से बाद लें या बारीस पड़ाओी दिखाई दे रही है हिलकी मुल्गी मकर फिर भी सुरज निकलता हुआ दिखाई दे रहा है सामने से और काफी खुबसूरत भीव है आस पास का थोड़ी थोड़ी जंगल काफी खुफसूरा जंगल है इदर और इदर से निकल रहा है सन्राइज हो रहा है हल्का हल्का लाल लाल दिखने लगा है कि चलते हैं भी आगे को अभी थोड़ा था टायर वायर्ट चेक करने तरह सुल्तानपुर उसके बाद आगे निगलेंगे चाहे नास्ता कर गें यहां तो अभी कुछ नहीं मिलेगा सुल्तानपुर टोल पे ही है सब कुछ चाहे पानी नास्ते का जुगार चलते हैं आगे को कि अगर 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 कि अहीं मुगे अगर में पाहेंर, प्कisme लिए लगे में मुगार्स Amen कि अहीं मिलेगे कि अहीं मुगार्स टूप्से प्सक्राइब बार्णाश्ट वाल कुई के अच्छे टाइम पर हो जाता है। क्योंकि नद्ध बाहरी एरिया वहाँ पर चालू हो गए यह एक रेलबी डौ सिर्ट दोर फीलिघ रहता था लेकिन अभी पार बनने के बाद अच्छा भात हो जाता है। जादा जाम वामने मिलता, पहले बहुत जाम लगता दा, लेकिन अभी ये थोड़ा था चुराया है, अभी भीड़बार नहीं है, यहाँ भी जाम लगता है, भी भीड़ नहीं है तो इस बएदे, जोई भी परिसानी नहीं अगी है निकालने में तो फाइनली जी पहुंच चुके हैं सुल्तानपूर पार करके होटल पे काफी छल्दी पहुच गया सब्सक्राइब क्यूंकि जाम नहीं मिला वो ओवर्ब्रीज जो था रह गया था जहां जाम लगता था वो चालू हो चुका है बादी तोर्ट हो गया है खाल हो गया है खाल तो अभी पहुंच चुके होटल पे ये था जैली होटल पर रुः जारा-फोर शूभा की आप सुबार्ज हम्राυχल होटल पे काफी पीजी होटल है इदर साइड में बहुत शारी गाड़ियां खड़ी हैं इदर साइड में और इदर भी काफी गाड़ियां खड़ी हैं ये पहली बार इस होटल पर रुगे हैं देखते हैं कैसा मिलता है खाना अभी फिलाल बिर्यानी काते हैं सुबह रात को गाड़ी चलाने वाले को फूंक काफी लग जाती है क्योंकि उप्सूरत बेतरीन आगे आने वाला है लुलू मॉल लुलू मॉल भी इसी रोड पे यह लगनव कानपुर बाइपास है जो कि लगनव को पूरा पार करा देता है लेकिन दिन में इस पे भी नोंट्री रहने लगी है भी काफी जादा भीड़ होती है इतर इस साइड में तो पेसली काफी भीड़ रहती है इस वज़े से नोंट्री लगी रहती है इस प्रोड पे भी यहां तक भी आने नहीं देते हैं गाडियों को पहले यह पाइपास बना था लगनव कार करने के लिए ती बार बार निकल जाते थे यह रिया था है लूलू मॉल साइड काफी लाइटिंग लगा रखी है छोटे-चोटे बावो हैं लाइट भी लगा रखी है काफी कुप्तूरत वह रहा साइड में लूल काफी पेड है इस वह थोड़ा कम दिखाई देगा अभी आके जाके मैंने इंट्रेंस दिखाई दे यह फ्रेंट आने वाला है इसका लूलू मॉल का वह रहा सामने मैंने इंट्रेंस यह पूरा मैंने इंट्रेंस है इसका लूलू मॉल का काफी कुप्तूरत है अराम से अराम से अराम से तोड़ा अराम से देगो कार निकल ले है उदर दे जाड़ा देना मिलेगे देना अराम तर बाड़ी निकलने लगड़ा है यह है अगरा है लगनाव एक्सप्रेस वे यानि के ताज एक्सप्रेस वे में एंटर होने वाले है यह रहा सामने अभी भूम के पूरा जीरो टर्न लेके आएंगे जीरो टर्न बोलते हैं मिल्कुल भूम के आना बापस से यह रहा आगे जीरो टर्न जीरो माइल बोलते हैं इसको करिद्ग कि बापत इस हैवेए पाना पूरा झ्वूंगं गाम हें घा जाता है एक्स बहर का एंटर है यह एक्स ब्रेसेश गूंद रहा के पाफ खु़रेशवेश बरे ध्युद्ग पूरा जीरो टान है तो वहां से आ रहे हैं हम लोग भूम के पूरा तो ही प्यारा ताज एक प्रेस्वे बनाया है वाज़ा आता है गाड़ी चलाते हुए इजए रहता है तो है फौर ए है पूरा क्या nårगस्तों के वाज़ा नियुक्ता है पूरच पारख जिति फच्च स साएटर प्रेश को अचलाते रहते ही ज क्योंक पाल सके नहीं है आपर दोड़ा आदमी कि सुस्त हो जाता है ना इसलिए ठोड़ा एक्टीब रहना पढता है आप है तियारोगे रहना पड़ता है काफी नीन आने के चांसे चाधा रहते हैं जहां20, 2 कि तो फिल 000 कई में अपना सफर पूरा कर देंगे लेकिन जो लॉंग जड़नी पर जाने हैं जैसे लगनव आगरा जा रहे हैं उनको काफी ध्यान देना परता है यहां पर नीद हो पेसली आई जाती है क्योंकि यहां पूरे हाईवे पर कहीं भी गेर लिगानने की दरूवत नहीं है एक टोल आएगा जो कि पूरे भी आगे पड़े गाहद है वीस किनो मिटर आगे उसके बाद मैं जो है कहीं भी टोल नहीं है पूरे लगनव आग्रे तक कोई भी टोल नहीं पड़ेगा बिनकूल फिरी उसके बाद में जब लगनौ एक्प्रेजवे पर जाके जहां उतरोंगे वहाई पर टॉल कटेगा बतलब फिर उसके बाद में कोई टॉल नहीं है पूरे हाईवे पर फिरी है कहीं भी बिरिक मानने की दरूरत नहीं है उस-साइड में मच चल भाई यह एक लाइन पॉल लाइन है एक साइड में और सब्सक्राइब चलती है अन है यह वाई भार हो के लिए और भाकि यह वाली त्रम्राश के लिए play उनकी जो होजाता है कि उप्स काठा जातती है about लेकिन फिलाल काफी बेहतरी नाइवे काफी दूबिदा होते भरपूर है आगे 35-40 किलो मीटर आगे जाके रैस्ट एरिया बढ़ता है वह भी काफी यूनिक तरीके का बनाये हुआ है काफी तूबिदा है जैसे कि कभी विदेश में सब देखते हैं विदेश के रोड़ों के यह जी ताज हाइवे का रात का नजारा काफी खूप्सूरत रोड है यह ताज हाइवे समय लाइटिंग वाइटिंग वड़ी खूप्सूरत कर रखी है ताज हाइवे पर भी बहुत ही बेहतरीन विव हुए यह है पहला स्टोप सामने है टोल टैक्स इसके बाद में कोई भी टोल टैक्स नहीं पड़ेगा पूरे आगरे तक जहां उतरना होगा उसी कट पे तुम्हें टोल टैक्स मिलेगा साइड में जाके वहां से उतरोगे अपना टोल का चार्ज दोगे और निकल जाओगे बाद औ पूरे रास्ते आगरे तक कहीं भी ब्रेक लेने की जरूवत नहीं है अगर बंदा चलाता रहा है तो कंटीनी उसलिए चलाने वाला हो तो कहीं भी ब्रेक लेने की जरूवत नहीं है इतना साफ सुत्रा हाईवे बनाया है यह बहुत ही प्यारा बहुत ही बहुत ही बहुत ही को डाउन पर गाड़ी का रसा दिरपाल भी खोल दिया है मतलब कबर जितना डगा हुआ था सब खोल दिया है भी लेबर आएगी साथ बज़ आट बज़े वो अपना काम सुरू कर देगी हमारा काम हो जाता है खतम और इस काम को खतम करने के बाद में हम सोएंगे आराम से तीन को सब्सक्राइब करो फिल मिलते हैं नए भी लोग में फिलाल दीजिए इजाजत बाई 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 बाई